वो कहते हैं ना कि अगर इंसान अपना हौसला मजबूत कर ले तो वो बड़ी से बड़ी चीज़ भी चुटकियों में अपने कदमों में ला सकता है। बस होना चाहिए तो लगन और मेहनत करने का जज्बा। दुनिया में ऐसे बहुत से लोग आपको मिल जाएंगे जिन्होंने अपनी मेहनत के बल पर आज वो मुकाम हासिल किया है जहां उनका होना कोई सोच भी नहीं सकता था। आज ऐसे ही एक शख्स की कहानी हम आपके सामने लेकर आए हैं और हमें उम्मीद है कि उनकी ये कहानी आपके लिए ज़रूर प्रेरणा का काम करेगी। ये कहानी है भोपाल के मुकेश राजपूत की, जिनके पिता दर्जी की दुकान चलाते थे। मुकेश ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा ग्राम पिपरिया में पूरी की। दिल में कुछ करने की उमंग थी, इसलिए महज 10 साल की उम्र में घर छोड़कर महाराष्ट्र चले गए, जहां पर अपना खर्चा चलाने के लिए चाय की दुकान में काम किया। चाय की दुकान में काम करने के कुछ दिनों बाद एक लोडिंग ऑटो चलाने का काम हाथ लग गया। ऐसे ही एक दिन लोडिंग में सामान लेकर एक बड़े दफ्तर पहुंचे। दफ्तर में देखा कि तमाम कुर्सियां लगी हैं, कई लोग बैठे हैं और अपने काम में लगे हुए हैं। दफ्तर का माहौल कुछ अलग ही था। कई सारे अधिकारी कर्मचारी कुर्सियों पर बैठे दिखाई दे रहे थे। ये सब देखकर मुकेश के मन में भी आया कि मैं भी ऐसा बन सकता हूँ। जैसे तैसे हिम्मत करके वहाँ बैठे एक अधिकारी से पूछा कि अगर मुझे भी आप जैसा बनना हो तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा। इस पर अधिकारी ने कहा कि तुम्हें सीए प्रोफेशनल की पढ़ाई करनी पड़ेगी। फिर क्या था, मुकेश ने चाय का ठेला लगाना शुरू कर दिया और एक और चाय का ठेला लगा दे और दूसरी ओर अपनी पढ़ाई कर दे। धीरे धीरे कुछ अच्छे लोगों से मुलाकात हुई जो उन्हें रास्ता दिखाते गए और बताते गए कि क्या करना है। और ये सब करते करते मुकेश आखिरकार अपनी मंजिल तक पहुंच गए। आपको ये जानकर भी हैरानी होगी कि दसवीं में 3 बार फेल और सीए की परीक्षा में 6 बार फेल होने वाला ये आदमी आज एक सक्सेसफुल सीए है और अब कई लोगों को मार्गदर्शन दे रहा है। कई संस्थाएं हैं जो इन्हें बुलाती है जहां ये मोटिवेशनल प्रोग्राम करते हैं स्टूडेंट्स के लिए, और कई जगह पर तो ये निःशुल्क स्टूडेंट को शिक्षा भी दे रहे हैं। इन्होंने अपनी एक किताब लिखी है जिसका नाम है ca pass. इसमें मुकेश राजपूत की ज़िंदगी का हर वो पहलू लिखा है जिससे वो अपनी मंजिल तक पहुंचने में दो चार हुए हैं। सुनने में ये भी आया है कि इनकी इस किताब को लोगों ने बहुत पसंद किया है और इस पर फिल्म बनाने का भी विचार किया जा रहा है। तो हो सकता है कि मुकेश राजपूत की ज़िंदगी के संघर्ष की ये कहानी आपको किसी दिन बड़ी स्क्रीन पर नजर आए।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.